Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और इस वीडियो में हम दो चीज़ें देखेंगे। सबसे पहले तो IFSCA जो अभी रिसेंटली बना हुआ ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कौन-कौन से डिपार्टमेंट है। आपको पता है बहुत नया ऑर्गेनाइजेशन है और एवरी मंथ कुछ ना कुछ नया यहाँ पे हो रहा है, नए नए डिपार्टमेंट्स फॉर्म हो रहे हैं। तो हम डिपार्टमेंट देख लेंगे क्योंकि आगे जाके आपको कुछ सर्टिफिकेशन भी करना पड़ेगा जिससे आपका जो फाइनल सिलेक्शन का चांस है वो बढ़ जाएगा। और आपको ये भी क्वेश्चन आता है कि SEBI प्लस IFSCA की तैयारी कैसे करें, ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलो यहाँ पे अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखो उनके वेबसाइट पे जाके अ, मैंने मतलब इसको <laughs> काफ़ी मेहनत करना पड़ा एक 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 डिपार्टमेंट लेके, क्योंकि वो लिस्ट है, मतलब पूरा पेज है वहाँ पे। तो इससे आपको आइडिया लगेगा कि जब आप इस ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे तो आपको कहाँ कहाँ काम करने का मौका मिल सकता है। और दूसरी बात यह है, अगर आपका बैकग्राउंड इसमें से कोई है तो आपको इंटर में डेफिनेटली फ़ायदा होगा। डिपार्टमेंट ऑफ कैपिटल मार्केट, तो यहाँ पे ना मैंने डिविजन्स भी डाले हैं, जैसे कॉर्पोरेट फाइनेंस है, डिवीजन ऑफ सस्टेनेबल फाइनेंस है। देखो सस्टेनेबल फाइनेंस का कोर्स है, मैं बताऊंगा बाद में कि जब यहाँ पे आप फेज़ टू क्लियर करेंगे ना उसके बाद मैं बताऊंगा कौन कौन से सर्टिफिकेशन आपको बाद में करने हैं। अभी यहाँ पे नहीं करना है, अभी आपको फोकस रखना है कि कैसे आप फेज़ वन या फेज़ टू पास करें। उसके बाद मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस है, रेगुलेशन एंड सुपरविजन। आपको पता है रेगुलेशन यानी कि रूल्स बनाना और सुपरविजन यानी कि देखना कि वो रूल्स फॉलो हो रहे कि नहीं हो रहे। इन्वेस्टमेंट फंड नंबर वन है, new products and services, investment funds two है, division of supervision of intermediaries, correct. Department of metals and commodities, आपको पता है ये जो है ना, ये IFSCA और ये IFSC है, ठीक है। इसके बारे में काफ़ी हमने वीडियो पहले भी बनाया है कि ये सेंटर होता है एक और उसको रेगुलेट करने के लिए अथॉरिटी है। तो ये एक, एक कंट्री जैसा होता है, it is a kind of a separate country, क्योंकि यहाँ पे जो रूल्स होंगे वो RBI, SEBI ये रेगुलेट नहीं करेगा, सिर्फ IFSCA करेगा। इसलिए तो जितने भी फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ होती है वो सारे इसके पास है। मेटल्स है, मार्केट डेवलपमेंट है, मार्केट रेगुलेशन है, डिपार्टमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी है, फिनटेक भी है, तो फिनटेक का कोर्स मैं बताऊंगा बाकी आगे जाके। डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, डिवीजन ऑफ साइबर सिक्योरिटी है, उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ बैंकिंग सुपरविजन, अगर आप बैंक में काम करते हैं तो आपको फायदा होगा यहाँ पर। Division of finance company supervision, department of banking अलग से है, ये सुपरविजन है, यहाँ पे रेगुलेशन आएगा, division of finance company regulation, payment and settlement. Department of development में देखो क्या क्या है, फाइनेंशियल मार्केट का डेवलपमेंट है, इंटरनेशनल अफेयर्स है, फॉरेन यूनिवर्सिटी भी आपको पता है यहाँ पे फॉरेन यूनिवर्सिटी भी आई है, वो रन भी हो रही है। Division of economic policy analysis, outreach and communication है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का सही है यहाँ पर। Department of policy and legal affairs, आपको पता है लॉ की भी वैकेंसी यहाँ पर आई है, legal policy, legal affairs. Division of investor education and protection, S E Z division, आपको पता है ये क्या होता है, ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स है, यहाँ पे बाकी जो हमारे कंट्री के रूल्स एंड रेगुलेशन वो यहाँ पे लागू नहीं होते हैं। Department of insurance and pension है, अगर आप इंश्योरेंस सेक्टर में काम करते तो भी आपको यहाँ पे फायदा होगा।
डिवीजन ऑफ इंश्योरेंस है, डिवीजन ऑफ पेंशन है, division of global in house centre and ancillary services. तो इस तरीके से आप देखो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन है, department of regulatory policy and regulatory affairs है, यहाँ पे विजिलेंस सेल भी है। तो ये सारे डिपार्टमेंट हैं और आपको यहाँ पे देखना है कि ये जो दो exams हैं इनका प्रिपरेशन आप साथ में डेफिनेटली कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कोई तो भी कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि अदरवाइज आपको बहुत टाइम लगेगा ये सारा ढूंढने में। तो हम यहाँ पे कोर्स ऑफर कर रहे हैं, तो आप मार्केट में कहीं से भी कोर्स लीजिए, लेकिन क्या है, खुद का पढ़ाई अगर आप करेंगे अभी तो फिर टाइम कम होगा और आपका बहुत सारा टाइम पूछने में जाएगा कि ये कैसे करें, वो कैसे करें, साथ में कर सकते कि नहीं कर सकते। तो आपको क्या चाहिए अभी, आपको चाहिए एक प्लान, ठीक है। ये प्लान मैंने यहाँ पे दिया, आप इस ये जो फाइल है पूरा बहुत बड़ी फाइल है, तो मैंने कमेंट सेक्शन में दिया, वहाँ से डाउनलोड कीजिए और देखिए। अगर आपको पसंद आता है तो आप ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। अदरवाइज मार्केट में भी काफ़ी सारे प्लेयर हैं, उनसे भी आप बात कीजिए, उनका भी प्लान देखिए और जो आपको प्लान समझ में आता है वो फॉलो करने का ट्राई कीजिए। लेकिन कोई ना कोई आपको ज्वाइन करना पड़ेगा जिससे आपका टाइम सेव होगा, एनर्जी सेव होगी, अदरवाइज फिर आप यहाँ वहाँ ढूंढते बैठेंगे। तो अभी मैं यह सिर्फ एक इमेज यहाँ पे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे हमने क्या किया है, जो सिमिलर सिमिलर सिलेबस है उसका एक फाइल बनाया है, कंपैरिजन बनाया है, जिससे आपको पता चलेगा, क्योंकि ये जो एग्जाम है इनका प्रिपरेशन आप डेफिनेटली साथ में कर सकते हैं। अभी हमारे पास टाइम भी है, इलेक्शन के वजह से या कुछ अलग अलग रीज़न की वजह से थोड़ा सा ये पोस्टपोन भी हुआ है, तो उसका फ़ायदा आपको लेना है। तो ये अभी आप देख सकते हैं कि हमारे कितने सारे स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स यहाँ पे टेस्टिमोनियल भी लिखा है, यहाँ पे IFSCA का सिलेबस है, SEBI का भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे हमारे रिजल्ट्स आए हुए हैं। तो ये जो नंबर है तो यहाँ पे आप कॉल करके पूछ सकते हैं अगर आपको प्रिपरेशन यहाँ पे साथ में करना है तो। और इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन है, IFSCA के बारे में, SEBI के बारे में, RBI Grade B के बारे में, या कोई भी इकोनॉमिक एंड फाइनेंस टर्म के बारे में, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.